कि अअब और बहुत दों को घलत प्हेमी हैं के हिंदू मदभ में गोश्ट खाने की मुमानियत है बाइय आप हिंदू है ना आपके नाम से लगता आप हिंदू है गोज़र थो Gilだ हिंदू है आप हिंदू है ना बिल्कुस है आपके नाम से लग रहा है आपका नाम है आप हिंदू है आपको गलत पेमी होंगी के हिंदू मदभ में गोश्ट खाना हराम है आप जब हिंदू मदभी किताब पढ़ते हैं आपके मदभी किताब में लिखा है कि गोश्ट भी खा सकتے है मास भी खा सकते है और बीद भी कह सकते है गाय का खोश भी खा सकते है आप जब पड़ेंगे मनुस्विती चाप्टर नमबर पांच अधिया नमबर पांच श्रोका नमबर 30 में लिखा है कि अगर खाने वाले जनवर खाने वाले मखलुक उस चीज को खाती है जो खाने वाले जानवर है तो आप कोई गुना नहीं कर रहें क्योंकि इश्वर्ण ने कुछ मखलुक को बनाया है खाने के लिए और कुछ मखलुक को खा जाने के लिए तो अगर आप खाने वाले जानवर खाते है तो गुना नहीं कर रहें लिखा है मनुस्पिती में अधिया नमबर पाँच श्लोका नमबर एकटिस में कि अगर आप पूजा के लिए जानवर को कतल करते हैं तो कोई गुना नहीं करते हैं लिखा है मनुस्मिती में अध्या नमबर पांच श्लोकान नमबर 49 और 40 में कि इश्वर्ण ने कुछ जानवर को बनाया है पूजा के लिए साक्रिफाइस के लिए तो किलिंग इस साक्रिफाइस इस नॉट किलिंग तो कतल करना पूजा में कतल नहीं है तो मनुस्मिती के मुताबेग आप गोश खा सकते हैं फिर आप जब मुताला करेंगे मा भारत का मा भारत में अनुशासन पर्व में अध्याय नमबर 88 में युदिष्टर पांडों के पांच भाई थे आपनों युदिष्टर का नाम तो सुना होंगा युदिष्टर पांडों के पांच भाई थे युदिष्टर पांडों में सबसे बड़ा भाई था वो पूछता है भीश्म से कि हम यगना में पूजा में क्या खाना दे ताके ह हमारे परदादा एक महने के लिए संतुष्ट रहेंगे अगर हम मचली देंगे तो दो महने के लिए अगर गोश्ट देंगे तीन महने के लिए अगर खरगोश्ट देंगे तो चार महने के लिए अगर बखरी देंगे तो पाँच मैने के लिए अगर सूर देंगे तो छे मैने के लिए अगर फरिंदा देंगे तो साच मैने के लिए अगर हिरन देंगे तो आठ मैने के लिए अगर बेल देंगे तो गैरा मैने के लिए अगर काई देंगे तो पूरे एक साल के लिए हमारे परदादा संतुष रहेंगे एक साल अगर आप बफेलो देंगे बफेलो तो बारा साल के लिए अगर राइनोसर देंगे या रेड़ मीट लाल गोश तो हमारे परदादा हमेशा के लिए संतुष रहेंगे पूरा मेनू है माँ भारत में हिंदू किताब में पूरा मेनू है क्या चाहते हैं भाजी पाला, मचली गोश, खरगोश, हिरन बीफ बड़े का छोटे का सब है आप अगर वेद पढ़ेंगे वेद में भी लिकाए कि संत और सादू गोश खाते थे गायका कुछ भी खाते थे फिर आप क्यों कहते है कि गोश खाना हराम है क्यूंकि भोश्ते हिंदू लोग बाकी मजाहिब से प्रसन हुए मजभ से प्रसन होने के बाद कुछ मजभ मानते अहिम सामे और वो समझते है कि जानवर को कतल करना गुना है क्यों ऑजी-पाड़ा में जानाई है वाजी-पाड़ा में जानार इसे वाजी-पाड़ा खाना गलत नहीं है लेकिन जानवर खाना गलत है आज साहरे सक्षिक चुका है और हम जानते हैं कि पेड़-पाड़ा में भी जानैं तो उनकी logic दर्द बदल की हाँ हाँ जाकिर बैं हम जानते पेड़ पवदों में जान है लेकिन पेड़ पवदे उनको दर्द का एसास नहीं है उन्हें दर्द नहीं होता है पेड़ पवदों को दर्द नहीं होता है और जानवर को दर्द होता है इसलिए जानवर खाना को सुनाएं ने देती हम इंसान तरेफ ट्वेंटी साइकल और ट्वेंटी थाउजन साइकल्स के धर्मयान फ्रीक्वेंड में सुन सकते इसके नीचे इसके ऊपकर नहीं सुन सकते वो चीकते हैं लेकिन आवास शुनाएं नहीं देती तो एक शक्स ने मुझसे सबसे जादा भ करना나बड़ कोच्णेद से पुछा कि अगर आपका भाई पैंडा होता है दो संस्स कम के साथ वो सुन नहीं सकता है और बात भी नहीं कर सकता है और बहरा है जब वो बढ़ जब day अगर कोई इनसान उसका कखतल करता है तो क्या आप जाके कहेंगे जज से मी लॉड कातिल को कम सदा दो क्योंके मेरा भाई गूंगा था वेहरा था वो सुन नहीं सकता था बात नहीं कर सकता था आप तो कहेंगे कातिल को डouble punishment दो मेरा भाई तो मासूं था ना सुन सकता था ना बात कर सकता था इसलाम देख जूर लिंशे जैसे अलूसेंसे होने इसलाम मेरा तला फर्माते है सुरे बखरा में सुरा नमर दो आयत नमर 168 में 168 में इट अज़ गुड तिंग विच अल्ला है प्रोवाइड दियू जो अच्छी चीज आपको आपके अल्ला ने दिये उसको आप खा सकते हैं तो आप अगर मुताला करेंगे मजभी किताबों का और साइन्स का गोश खाना कोई गलत नहीं है और मुझे खुसान कोई गिलाश इकवा नहीं अगर गैर मुस्लिम अगर हिंदू गोश नहीं खाते मुझे कोई गिलाश इकवाने क्योंके अगर सब हिंदुस्तानी गोश खाने लगेंगे तो हिंदुस्तान में गोश का भाव बढ़ जाएगा आज महिंगाई का दमाना है पेट्रो का भाव बढ़ रहा है सब हिंदुस्तानी घोश खाने लगेंगे तो घोश का भाव भी बढ़ जाएगा तो मुझे कोई गिलाश रिक्वाने आप अगर गोश नहीं खाते लेकिन अगर आप यह कहेंगे कि गोश खाना गलत है तो आपको आपके मदेबिक किताबों के बारे में नहीं पता है और साइ जीने सकेंगे इसलाम में ये है कि जो चीज की इजाज़त है वो आप खा सकते जो हराम है उसको नहीं खाना चाहिए